बॉलिवड के बाच्षा शारू खान को कौन नहीं जानता होगा ये सरिफ भारत में ही नहीं बलकि पूरी दुनिया में पहचाने जाते हैं शारू खान वर्ल्ड रेचस्ट एक्टर के लिस्ट में भी शामिल होते हैं इन्होंने बिना किसी गौड फादर के बॉलिवड में अ चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं शारू का रियलनेम शारू खान है और इनको प्यार से एसार के किंग खान किंग ओफ रोमांस और बाश्चा कहते हैं शारू का जनम 2 आवंबा 1965 को न्यू दहली में हुआ और 2023 के साब से 58 साल के हैं दोस्तों इन्होंने अपना बच्पन दिल्ली के राज जंदरनगर में गुज़ा रहा इनके पिता इंडिपेंदेंस एक्टिविस्त थे और जीवन यापन के लिए दिल्ली में रेस्ट्रॉयंट का कारोबार कीया करते थे और पूरा परिवार एक किराय के मकान में रहता था शारूक ने स्कूल के दीनों सब्सक खेल कॉंपिटिशन जैसे की किर्किट, फुटबॉल और नाटक में भी पार्टिसिपेट लिया करते थे और कई दफा इन्होंने फर्स्ट प्राइज भी जीता था इसके बाद इन्होंने दिल्ली उनिवर्सिटी के हंसराज कॉलेज से बिये इन इकोनोमिक्स की डिग्री हासिल की इसके बाद इन्होंने आगे की पढ़ाई के लिए जाम या मीलिया इसल्याम या उनिवर्सिटी देली में अपना दाखिला करवा लिया जहांपर ये मास कम्यूनिकेशन में मास्टर कर रहे थे हाला कि फिल्मों में करियर बनाने के लिए इन्होंने बीच में ही पढ़ाई छोड़ दी क्योंकि इनका मन पढ़ाई से जादा नाटक और ठेटर में लगता था इसके बाद इन्होंने कुछ साल नैशनल स्कूल आफ ड्रामा में भी बिताए जहां पर ये ठेटर क्या करती थे अब बात करते हैं शारुक खन के करियर के बारे में शारुक का पहला टेलिविजन सीरियल था दिल दरिया हाला कि इसकी शूटिंग में देरी होने के कारण इनका टेलिविजन डेबिऊ फौजी नाम के सीरियल से हुआ था जिससे इन्हें काफी पॉपलेटी मिली थी इसके बाद कई तरह के टेलिविजन सीरियल में काम करने के बाद इन्होंन अपना बॉलूड में डेब्यू साल 1992 में आई फिल्म दिवाना से किया था इस फिल्म से इन्हें काफी तारिफ मिली थी इसके बाद इन्हें बॉलिड में फिल्मों का ओफर मिलने लगे शुरू में तो इन्हें फिल्मों में नेगेटिव रोल मिला करता था जैसे कि बाजीगर और डर इन फिल्मों में शारुक ने अपने जबरदस्त नेगेटिव किरता निभा कर बॉलिड में अपना सिक्का जमा इसके बाद शारुक ने कई रोमेंटिक फिल्में की जैसे कि दिल वाले दुलहनिया ले जाएंगे कुछ-कुछ होता है दिल तो पागल है परदेश, देवदास और कई फिल्मों में बैतरिन एक्टिंग के बदौलत इन्हें रोमांस किंग कहा जाने लगा इनकी फिल्म दिल वाले दुलहनिया ले जाएंगे ने तो इतिहास रच दिया और बॉक्स ओफिस इंडिया की तरफ से इस फिल्म को आल टाइम ब्लॉकबस्टर फिल्म घोशित किया गया और इस फिल्म का शो मुंबई के एक सिनिमा घर मराठा मंदिर में आज भी चल रही है इसके बाद शारुक ने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा और लगतार फिल्म भी दुनिया में एक से बढ़कर एक फिल्म करके अपनी एक्टिंग का लोहा मनवाया और साल 1999 में शारुक की सिर्फ एक फिल्म आई बादशा जिसने बॉक्स ओफिस पर आते ही तबाही मचा शारुक खान ने कमल हसन की फिल्म हे राम में सपोर्टिंग रोल किया जो फिल्म तमिल और हिंदी में रिलीज की गई और ये शारुक खान की तमिल डैबियो फिल्म थी और 2001 में शारुक के प्रोड़क्शन हाउस द्वारा फिल्म अशो का रिलीज की गई लेकिन ये फिल्म भी फ्लॉप रही दोस्तो 24 में Production House Dreams Unlimited का नाम बदलकर Red Chili's Entertainment कर दिया गया और as a producer इनकी वाइफ गौरी खान बन गई और इसी साल फरा खान की directional debut फिल्म मैं हूना में शारू खान ने काम किया जिसने Box Office पर खूप कलेक्शन किया और ये वही साल था जिसमें शारू खान की फिल्म स्वेडेस आई और ये भारत की पहली ऐसी फिल्म बनी जिसको नासा में शूट किया गया और साल 24 के बाद शारू खान ने कई Bollywood फिल्म में काम किया जिन में से कुछ फिल्मों के नाम है अब बात करते हैं शारू खान के हाउस के बारे में तो दोस्तो मैं आपको बता दू शारू खान का आलिशान बंगला मननत है जिसे शारू खान ने मुंबई के बैंड इस्टेंड में 13 कड़ो रुपे में खरीदा था मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक मननत की कीमत फिलाल करीब 200 कड़ो रुपे है हैरान करने वाली बात तो ये है के मननत के केवल नेम प्लेट ही लाख रुपे की है जिसे खुद गौरी खान ने डिजाइन किया था इसके अलावा अले बाग में भी शारू खान का गर है जहां पर अक्सर फैमली के साथ हॉलिडे इंजॉय करने के लिए जाते रहते हैं इस घर की कीमत 15 कड़ो रुपे है शारू खान का दुबाई के पाम जुमेरा में एक आलिशान विला है जिसकी कीमत 100 कड़ो रुपे है दुबाई बेस प्रोपेटी डैवलेपर नकील ने इस विला को साल 27 में शारू खान को गिफ्ट के तोर पर दिया था मुंबाई और दुबाई के अलावा शारू खान का लंदन में भी घर है जो 172 कड़ो रुपे का है शारू खान जब भी परिवार के साथ लंदन जाते है वे परिवार के साथ वहाँ वक्त बिताते हैं चलिए मिलवाते हैं आपको शारू खान की फैमिली से तो दोस्तों इनके पिता का नाम है ताज महम्मद खान जोकी एक बिजनिसमेन थे और इनकी माका नाम है लतीफ फातिमा जोकी एक मज़िस्ट्रेट और शोशल वर्कर थी और शारू खान की एक बेहन भी है जिनका नाम है शैनाज लालारुक और इनकी वाइफ है गौरे खान जिनसे इन्हुने 1991 में शादी की जो की एक फिल्म प्रोडियोसर और इंटीरियर डिजाइनर है दोस्तों इनके तीन बच्चे हैं दो बेटा और एक बेटी इनके बड़े बेटे का नाम है आरियन खान और छोटे बेटे का नाम है अबराहम खान और इनकी एक बेटी है जिनका नाम है सुहाना खान अब बात करते हैं शारूख खान की कार कलेक्शन के बारे में तो दोस्तों मैं आपको बता दू शारूख कार के काफी शौकीन है जिस चलते हैं इनके कलेक्शन में कई लग्जरी और महेंगी कारे शामिल है जिनमें पहली कार है हाई उन्दाइ क्रेटा जिसकी कीमत है 17 लाग और दूसरी कार इनके पास है मिटसू बिसू पजेरो जिसकी कीमत है 25 लाग रुपे और वहीं शारूख खान ऑडी एट एल भी ओन करते हैं जिसकी कीमत है 1857 लाग रुपे और दोस्तों शारूख के पास टोयटा लाइंड क्रूजर भी है जिसकी कीमत है डिर्ड कडो और शारुक के पास BMW 7 Series भी है जिसकी कीमत है 2.82 लाख रुपे और नाइन्थ नमबर पर आती है शारुक की Land Rover Range Rover Sport जिसकी कीमत है 2.19 लाख रुपे और वहीं शारुक के पास Bentley Continental GT भी है और इस कार की कीमत है 3.57 लाख रुपे और दोस्तो शारुक खान उन एक्टर में भी शामिल होते हैं जिनके पास Rolls Royce है इनके पास Rolls Royce Phantom Drop Head कूपे है जिसकी कीमत है 7.60 लाख रुपे और वहीं मैं आपको बता दू शारुक खान की सबसे महेंगी कार है Bugatti Veyron जिसकी कीमत है 12.20 लाख रुपे तो दोस्तो मैं आपको बता दू शारुक खान एक फिन के लिए 80-100 करो रुपे तक चार्ज करते हैं और वहीं एक ब्रांड को इंडोस करने के लिए 22 करो रुपे लेते हैं दोस्तो शारुक खान एक Businessman भी है तो इन्होंने 930 करो रुपे की President Investment कर रखी है जिस वज़े से इन की इनकम होती है और शारुक खान अपने Production House और IPL Team से भी इनकम करते हैं वहीं बात करें शारुक खान के Net Worth के बारे में तो दोस्तो मैं आपको बता दू शारुक खान World Richest Actor में शुमार होते हैं जिस चलते हैं इनके Net Worth है 6,282 करो रुपे तो यह थी शारुक खान की लाइव इ किन रिप्रेस कर लेना